वेलकम तो इस पर्टिकुलर वीडियो टुटूरियल स्टूडेंट्स और अब यहां पे इस पर्टिकुलर वीडियो टूटूरियल में हम बात करेंगे हमारे आर्किटेक्चर में एक छोटी सी चीज है विच इस माइ प्रोग्राम स्टेटस वर्ट और यह बहुत सारा काम परफॉर्म करती है तो प्रोग्राम स्टेटस वर्ट को आप कंपेर कर सकते हैं 8086 के फ्लैग रेजिस्टर से क्योंकि यहां पर भी बहुत सारे फ्लैक्स आपको दिखाई देने को मिलेंगे तो एक एक करके हम इन फ्लैक्स के बारे में डिस्कॉशन कर लेते हैं जैसा कि आप यहां पर इस डाइग्राम में देख सकते हैं कि हमारा जो फ्लैग रेजिस्टर है वह एक 8 बिट का रेजिस्टर है प्रॉम पोजिशन नमबर 7 तो पोजिशन नमबर 0 और इसके इंदर टोटल जो फ्लैक् का क्या मतलब है वो मैं आपन समझ लेते हैं तो पहला वाला जो है वो है आपका सी वाई और सी वाई सिंपल सा है सी वाई स्टैंड्स पॉर यह कैरी फ्लैग तो जब भी आप एक अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे और उस अर्थमेटिक और कैरी कप पुजिशन से जब बाहर गी तरफ कैरी जाएगी तब कैरी फालेग आपका सैट हो जाएगा 8.086 से 6 नफए सिर's की गाऄट होता है यहां तो खो 7 कोछिब आफ प bacon प्रोसेर न जहांविसprochen मालेसर कर नहीं होती है depends on कि आप और शिर 051 सिर्फ उसिफ 8 बिट पर operate कर सकता है तो D7 से जब भी ये carry generate होगी तो carry flag हो जाएगा आपका set same subtraction instruction के लिए भी ये जी follow करती है next जो है ये भी आपका similar है तो ये है आपका auxiliary carry flag auxiliary carry flag और ये carry flag की जो value है वो आपकी set हो जाती है कब set हो जाती है जब एक carry generate होती है carry travel करती है from position D3 to D4 तो जब भी D3 से D4 अगर कोई carry generate हो रही है तो आपका auxiliary carry flag है वो set हो जाता है और ये BCD operations में हमारा use होता है उसके बाद में जो next है हमारा F0 या ये untust basically flag है ये flag हमें कुछ भी नहीं दिखाता है लेकिन ये user के लिए available रहता है तो user जो चाहे वो इस flag के साथ में इस copy हो कर सकता है इसके बाद में जो दो मेरे पास में bits हैं RS1 और RS0 ये RS जो है इसका full form होता है register bank selection तो मैं या आपे लिख देता हू register bank and selection तो आपका जो 8051 microcontroller है आगे जागे आपको समझ में आएगा फिर इसमें जो हैं वो चार registers bank होते हैं और चार register bank जो हैं वो आपके कौन-कौन से होते हैं तो पहला आपका होता है bank 0 sorry I should be writing B, A, N, K फिर उसके बाद में आपके पास में है bank 1 फिर आपके पास में है bank 2 और फिर उसके बाद में है आपके पास में है bank 3 तो आप चारों में से जो भी register bank आप उपयोग करना चाते हैं वो bank आप कौन सा use करेंगे वो आप इन दोनों bits को set या reset करके आप decide कर सकते हैं तो अगर ये दोनों bits rs1 and rs0 अगर इन दोनों bits की value को मैं 00 कर देता हूँ तो bank 0 select होगा 01 करूँगा तो bank 1 10 select करूँगा तो bank 2 and 11 करूँगा तो bank 3 ठीक है simple सा है register bank के बारे में हम आगे भी discussion करेंगे इसके बाद में हमारे पास में OV which stands for overflow overflow तो जब भी आप signed number के साथ में operation perform कर रहे हैं और उस sign number का operation जो है वो sign bit को ही खराब कर देता है उस पर कुछ information चली जाती है most significant bit पे कोई data bit travel कर जाती है तो आपकी जो sign information है वो processor lose कर देता है और उस condition में हमारा जो overflow flag है वो set हो जाता है ठीक है so the result of sign number operations is too large causing the higher order bit to overflow and it goes inside my sign bit और इसकी वज़े से आपका जो है वो overflow हो जाएगे ठीक simple सा है last वाला जो है p is a science for parity तो ये वाली bit जो है वो मेरे को बताएगी कि कब मेरे को even parity आ रहे है यानि आपने एक arithmetic and logical operation perform किया और उस arithmetic and logical operation पर आपका जो result आ रहा है वो even parity है या odd parity है वो information आपको यहां से parity flag से मिल जाएगी ठीक है तो यह हमारा हो गया है program status world of my 8051 microcontroller अब आगे जब हम अगले video tutorial में मिलेंगे तो वहां पर हम बात करेंगे register bank की और साथ में हम बात करेंगे stack memory की तो वहां मिलते हैं see you there thank you so much have a great day ahead करेंगे दो